Hey hello guys welcome in the Addiction IAS classes. तो अगेन China ने अपने इम्पेरियल पॉलिसी के तहत अपने गंदे मंसूबों को पूरा करने के लिए बॉर्डर टेंशन शुरू कर दिया है। लेकिन यह बॉर्डर टेंशन इस बार इंडिया से डायरेक्ट नहीं बल्कि इनडायरेक्ट है। China ने Bhutan के बड़े इलाके पर अपना दावा किया है। तो चलिए इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करते हैं। वेल, तो चीन हमेशा अपने इस गंदे मंसूबों में उतरता है। वो साम्राज्यवादी नीति का हमेशा प्रतिपादन करता है। वो हमेशा अपने एरिया को कहीं ना कहीं किसी न किसी से इन्वॉल्व किए होता है। इस बॉर्डर टेंशन के तहत वो पूरे विश्व द्वारा लगाए गए जो कोरोना इन्फेक्शन का मामला है, कोरोना वायरस का जो मिस हैंडलिंग वुहान लैब से हुआ है, उस पर से कहीं ना कहीं वो अपने देशवासियों का और दुनिया का ध्यान हटाना चाहता है। इसीलिए वो बेवजह के फिजूल के बॉर्डर बॉर्डर टेंशन को क्रिएट्स कर रहा है। China ने Bhutan के एक बड़े हिस्से पर अपना दावा किया है और अब चीन इसे सुलझाने के लिए पैकेज solution का प्रस्ताव रख रहा है। अब solution में China Bhutan को कुछ फेवरेबल डील्स दे सकता है इस पैकेज solution के लिए। चीन का ऐसा मानना है कि चीन एवं Bhutan के बीच सीमांकन नहीं हुआ है और यह मध्य पूर्वी और पश्चिमी सेक्शन को लेकर विवाद है। 29 जून को Global Environment Facility Council यानी GEF की फिफ्टीएथ मीटिंग हुई थी। तो सबसे पहले मैं आपको GEF के बारे में बता देता हूँ कि ये क्या है। Global Environment Facility Council ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। 1992 के रियो अर्थ समिट के बाद इसकी स्थापना हुई थी। ये Council छः इम्पोर्टेंट एरियाज़ को फोकस करता है, जिनमें से biodiversity, climate change, chemical, international water, land degradation, sustainable forest management, इन सब चीज़ों को शामिल किया गया है। इसका हेडक्वार्टर यूएसए है। तो वेल GEF की फिफ्टी मीटिंग में चीन ने पहली बार Bhutan के Sakteng Wildlife Sanctuary वाले इलाकों पर अपना दावा पेश किया। चीनी विदेश मंत्रालय ने कहा कि Bhutan के बीच सीमा को कभी भी निर्धारित नहीं किया गया। चीन ने भारत की ओर से इशारा करते हुए कहा है कि किसी भी तीसरे पक्ष को इसके बीच में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। निश्चित तौर पे ये इशारा भारत के लिए ही है और वो चाहता है कि Bhutan को किसी तरह से वो अपने फेवर में करे ताकि वो इंडिया को प्रेशराइज कर सके अपने मतलब सीमा वाले सीमावर्ती क्षेत्रों को लेकर। हालाँकि चीन ने Bhutan को सीमा विवाद को सुलझाने के लिए जिस पैकेज का प्रस्ताव दिया है, उसकी पूरी जानकारी अभी सामने नहीं आ पाई है कि वो किस तरह का पैकेज है। मगर इतना तो ज़रूर कहा जा सकता है कि संभवतः चीन 1996 की पुरानी डील का जिक्र करना चाहता है। अब ये 1996 का डील क्या है मैं बता देता हूँ। 1996 के प्रस्ताव में चीन ने Bhutan को उत्तरी सीमा के विवादित क्षेत्र सौंप देना और बदले में डोकलाम समेत पश्चिमी सीमा के विवादित क्षेत्रों को अपने नियंत्रण में ले लेना तय किया था। हालाँकि Bhutan इस चीज़ को सही नहीं मानता, उसने इसे नामंजूर कर दिया है। अगर चीन फिर से वही डील करने की कोशिश कर रहा है तो Bhutan की सहमति भारत के लिए मुश्किल पैदा कर सकती है। निश्चित तौर पर चीन का जो ये दावा किया जा रहा है वो बेबुनियाद है। चीन ने Sakteng Wildlife Sanctuary पे जो अपना दावा किया है वो दावा उसका कहीं भी संभव नहीं है, क्योंकि इस एरिया में कभी भी विवाद रहा ही नहीं है। चीन और Bhutan ने वर्ष 1984 से लेकर 2016 के बीच में अब तक 24 दौरे की बातचीत की है। इस दौरान बातचीत में केवल पश्चिम और मध्य इलाके के विवाद पर चर्चा हुई है। कभी भी पूर्वी Bhutan या त्रासिंगैंग दोगशाक जिला, जहां Sakteng Wildlife Sanctuary है, उसका जिक्र नहीं किया गया है। ये अरुणाचल प्रदेश की सीमा पर स्थित है। Bhutan भी चीन की इस हरकत की बहुत निंदा कर रहा है और वो इसके फेवर में अभी तक तो नहीं दिख रहा है। Sakteng Wildlife Sanctuary Arunachal Pradesh की सीमा से लगे Bhutan के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में 650 वर्ग किलोमीटर में फैला राष्ट्रीय उद्यान है। यह अरुणाचल प्रदेश के सेला पास से करीब 17 किलोमीटर की दूरी पर है। यह अभयारण्य लाल पांडा, हिमालय ब्लैक बियर और हिमालय मोनार तीतर जैसे दुर्लभ वन्य जीव जीवों का घर भी है। अगर भारत को अपने पड़ोसी देश Bhutan से शांति की उम्मीद है तो इस मामले में अब देखना ये है कि भारत क्या इन दोनों के बीच में हस्तक्षेप करता है या फिर चीन किसी और तरीके से भारत को प्रेशराइज करने की कोशिश करता है। इसके आगे में जितने भी डिटेल्स होंगे मैं आपको बताता रहूँगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो एक बार मेरे चैनल को ज़रूर विजिट कीजिए। यहाँ आप नेशनल, इंटरनेशनल और आपके एग्जामिनेशन रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियोज़ अवेलेबल हैं। Addiction IAS Classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.